दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे की भगी रथ ने गंगा मया को धर्ती पर कैसे लाया और क्यूं लाया। पुरानिक कथाओं के अनुसार गंगा का जनम भगमान बरहमा जी के कमंडल से हुआ था। एक बार बरहमा जी ने भगवान बिस्नु जी के चर्णों को आदर सही धोया और उस जल को अपने कमंडल में इकठा कर लिया। जिसे मा गंगा का जनम हुआ। इसलिए उन्हें परहम पुत्री भी कहा जाता है। गंगा मैया पहले स्वर्ग लोक में रहती थी लेकिन वह धर्ती पर किस कारण से आई और क्यूं आई इसका रहस्य जरूर सुने। जिसे असमेग यग भी कहा जाता था। इसमें घोरा को छोड़ा जाता था। अगर जो कोई भी उस घोरा को पकर लिया तो उसे राजा के साथ यूद करना परता था। एक बार राजा सागर ने भी ऐसा ही असमेग यग किया था और घोरा को छोड़ दिया। पर उस समय इंदर देव को ये भैत था कि कहीं घोरा स्वर्ग से गुजरा तो स्वर्ग का ऐसा राजे राजा सागर के पास चला जाएगा। और यदि वह घोरा पकर लिया तो राजा सागर से यूद जितने की भी कोई उमीद नजर नहीं आ रही थी। ऐसी इस्थिती में इंदर ने बहुत ही चलाकी से सोच समझ कर निर्न लिया और भेश बदल कर घोरा पकरा और उसे कपील मोनी के आसरम में बांदिया। राजा सागर को इस बात का पता चला की उनका घोरा किसी ने पकर लिया है तो उन्होंने गुस्य में आकर साथ हजार पुत्रों को यूद करने भेज दिये। कपील मोनी अपने आसरम में ध्यान लगा कर बैठे थे। राजा सागर की पुत्रों भी घोरे की तलास कर रहे थे। और जब उन्होंने घोरा कपील मोनी जी के आसरम में देखा तो आसरम में हुई चहल पहल से मोनीव जी का ध्यान हट गया। तब राजा के पुत्रों ने मुनीव जी पर घोरा पकरने का जोटा इलजाम लगाया। तब मुनीव जी ने गुस्चे में आकर राजा के सारे पुत्रों को भस्म कर दिये। इसके बाद राजा के पुत्रों की आत्मा को सांती नहीं मिल रही थी। कई पीडियों के बाद उस कूल में राजा भगीरत का जनम हुआ। उन्होंने ये निश्चा कर लिया कि वे अपने पुर्वजों की आत्मा को जरूर सांती दिलाएंगे। इसलिए उन्होंने भगमान विश्चु की कठोर तपस्या की और उनकी तपस्या से खुस होकर भगमान विश्चु ने राजा भगीरत को अपने दर्शन दिये। भगीरत ने गंगा नदी को धर्ती पर लाने की पुर्वजों को आत्मा को सांती तभी मिल सकती थी जब उनकी अस्थ्यां गंगा नदी में बहाया जाए। इसलिए राजा भगीरत ने भगमान विश्चु से ये बरदान मांगा था पर विश्चु ने कहा कि गंगा बहुत ही कुरूर सुभाव की है। पर जब विश्चु जी ने गंगा मा को धर्ती पर आने को कहा तो वह बहुत जाती और नश्ट हो जाती। ऐसे में भगमान विश्चु ने सिब जी से पराथना की की वे गंगा को अपनी जटाओं में बांध कर उसे काबू करे ताकि धर्ती को कोई नुकसान न हो। जब गंगा बहुत तिव्र गती से धर्ती पर उतरी तो तब चारों तरब धर्ती प तुफान सचा गया। ऐसे में भगमान सिब ने गंगा को अपनी जटाओं में समा कर एक पतली धार के समान धर्ती पर उतारा। इस तरह गंगा का धर्ती पर परवेश हुआ।